सदन में तीन दिनों तक चले अविश्वास प्रस्ताव के बाद क्या रिजल्ट निकल कर के आया, ये सब आपको पता है। इस रिजल्ट को लेकर के सब पहले से ही आसान्वित थे कि क्या होना है और सबको पता था कि इस अविश्वास प्रस्ताव का कुछ होना नहीं है, लेकिन इस अविश्वास प्रस्ताव के साथ साथ ये एक बात बहुत महत्वपूर्ण थी कि आखिर इंडिया गठबंधन और विपक्ष कितना एकजुट हुआ है। एकजुटता नजर आई और दो दिनों तक लगातार चले इस बैठक में जब सत्तर से अस्सी लोगों ने इस इस पर बहस किया तो उसमें अधिकांश यानी अस्सी प्रतिशत के आसपास ऐसा लगा कि विपक्ष के लोग ही बोले और विपक्ष के लोग खूब बोले, लेकिन उनका जवाब भी सत्ता पक्ष के लोगों ने दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कॉन्फिडेंस काफ़ी हाई नज़र आया, जो बातें हमने आपको बताई। लेकिन इन सब के बीच में जो दो बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हुई वो कहीं ना कहीं Bihar और Bihar की राजनीति से देश की राजनीति को प्रभावित करने वाली लग रही है। आपको बता दें कि लालू प्रसाद दो दिन पहले ही जब अविश्वास प्रस्ताव की घोषणा हुई और उसकी तिथि की घोषणा हुई कि कब बहस होगा, और उसके ठीक पहले दिल्ली रवाना होते हैं, जबकि दो तीन दिन पहले ही वो दिल्ली से वापस आते हैं। पटना और दिल्ली की इस दौड़ में आखिर लालू प्रसाद करना क्या चाहते हैं, तो हम आपको बताते हैं कि लालू प्रसाद ने क्या प्लानिंग बनाई है और क्या करने जा रहे हैं। आपको बता दें कि अविश्वास प्रस्ताव में जो कुछ भी हुआ उससे काफ़ी उत्साहित हैं लालू प्रसाद और एक बार फिर से उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी में परिवर्तन किया है। राहुल गांधी से मुलाकात के बाद कहा जा रहा था कि नीतीश कुमार को लेकर के कोई नई स्ट्रेटजी बनी है और इस स्ट्रेटजी में नीतीश कुमार को किनारे लगा दिया गया है, लेकिन लालू प्रसाद ने इन सारी बातों को दरकिनार करते हुए साफ कर दिया कि कुछ नहीं होने वाला है और राहुल गांधी ने अपना नाम ही वापस ले लिया था तत्काल। अब इन सारी बातों के साथ साथ एक बार फिर से नीतीश कुमार को आशा जगाई गई थी, लेकिन जैसे ही लालू प्रसाद पटना से दिल्ली रवाना हुए तो उसके बाद से फिर चर्चा शुरू हो गई कि आखिर लालू दिल्ली में कौन सी खिचड़ी पका रहे हैं। इन सारी बातों को समाप्त भी नहीं हुआ था कि लालू प्रसाद दौड़े दौड़े पटना पहुंचे। हमने आपको खबरों में बताया था कि किस तरह से लालू प्रसाद भागे दौड़े पटना पहुंचे और पटना आकर के जो चीज़ें चल रही थी, हमने भी खबरों में आपको बताया था कि महाराष्ट्र बैठक से पहले नीतीश कुमार को संतुष्ट करना और उन्हें समझा बुझा करके रेडी करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि विपक्ष की एकजुटता अगर तीसरी बैठक में ही समाप्त हो जाएगी और लालू प्रसाद के साथ साथ नीतीश कुमार नज़र नहीं आएंगे तो इसका व्यापक असर इस देश की राजनीति और भारतीय जनता पार्टी के कही हुई बातों पर पड़ेगा। जितना कॉन्फिडेंस के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह बात कही है कि वो आने वाले 2024 के चुनाव में 2019 से भी बेहतर परिणाम के साथ सत्ता में आएंगे, तो इस पर लालू प्रसाद जैसे रणनीतिकार को और ज़्यादा एग्रेसिव होना पड़ेगा और उस एग्रेशन में नीतीश कुमार का नाम सबसे ऊपर आता है।
लालू प्रसाद पटना आ गए हैं और नीतीश कुमार को समझा बुझा करके महाराष्ट्र की बैठक में ले जाने की पूरी तैयारी कर लिया है। इस गेम में एक बड़ा ट्विस्ट ये आया है कि कल तक जो बातें कही जा रही थी उस बैठक में शामिल होने के नीतीश कुमार के को लेकर के संशय की बात थी, अब नीतीश कुमार को महाराष्ट्र ले जाने के लिए लालू प्रसाद पटना आ गए हैं। तीसरी बैठक से पहले एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी को काफ़ी कंफ्यूज कर दिया है। और इतना ही नहीं, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कॉन्फिडेंस था उसमें थोड़ा सा और इजाफा करना चाहिए था भारतीय जनता पार्टी के लोगों को, लेकिन अचानक से लालू प्रसाद के दिल्ली से पटना आने के बाद कॉन्फिडेंस लूज होगा, क्योंकि लालू प्रसाद ने एक बार फिर से स्क्रू और टाइट कर दिया है। और इस स्क्रू टाइट करने के बाद आप समझ सकते हैं कि जहां एक तरफ इंडिया गठबंधन का कॉन्फिडेंस हाई होगा, वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के विपक्ष पहले भी कर रहा था कि वो इंडिया गठबंधन से काफ़ी परेशान हैं, जिसको वो छुपाना चाहते हैं। और यही कारण है कि सदन में जो बातें होनी चाहिए थी वो नहीं हो सकी। हालांकि सभी जानते थे कि अविश्वास प्रस्ताव का क्या होना है, लेकिन लालू प्रसाद और उनके द्वारा इस पूरे प्लानिंग को ला करके और केंद्र में मजबूत सरकार को ये बताना कि विपक्ष एकजुट है, ये बहुत बड़ी जीत है। महाराष्ट्र की बैठक में नीतीश कुमार का क्या फैसला होता है, नीतीश कुमार का एक्शन प्लान क्या होता है, क्योंकि काफ़ी दिनों के बाद नीतीश कुमार एक बार फिर से पटरी पर आए हैं और उन्होंने महाराष्ट्र बैठक और भारतीय जनता पार्टी के साथ साथ एनडीए गठबंधन को लेकर के बहुत सारी बातें कही है। यानी लालू का पटना आना और नीतीश कुमार को महाराष्ट्र ले जाने के लिए तैयारी करना कहीं ना कहीं इशारा कर रहा है कि अभी महाराष्ट्र बैठक तक सब कुछ ठीक ठाक रहेगा और भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।